हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हूँ डिज़ाइनर लहंगे की फुल स्टिचिंग। इस लहंगे की cutting का वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और इस लहंगे की लेंथ के की cutting कैसे करनी है, किस तरीके से मैंने डम्मी के ऊपर इसको सेट करके इसकी length cutting करी है, उसका भी सेपरेट वीडियो बनाया है, वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप देख सकते हैं कि साड़ी में से कितने फुल घेरे वाला जो लहंगा है वो बन के आया है, बहुत ही अच्छा और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। सब लोगों को पार्टी में भी बहुत पसंद आया और मेरी बहुत ही तारीफ़ की है सब लोगों ने कि इतनी पुरानी साड़ी से कितना ब्यूटीफुल सा लहंगा मैंने बनाया है, डिज़ाइन किया है। इसके साथ मैंने ड्रैप दुपट्टा भी दिया है, उसका भी लिंक मैं डाल दूँगी, अभी मैंने उसके ऊपर वीडियो नहीं बनाया है। तो cutting के बाद मैंने आ, सबसे पहले इस लाइनिंग जो मैंने सेंटून यूज़ किया है उसको पूरा रेडी कर लिया था और ये मैंने छः कली के पेटीकोट की तरह इसकी cutting की है लाइनिंग की। तो अंदर वाला जो मैंने सेंटून अटैच किया वो बिल्कुल वैसे ही मैंने डमी के ऊपर सेट कर दिया है। अब ये जो आपने इस सेंटून को कट किया है इसको मैंने लेंथ के अकॉर्डिंग नीचे से फोल्ड भी कर दिया है। आई I mean mean, इसको पूरा रेडी करना है आपको, कोई भी इसमें आ, मतलब अंदर की साइड मैंने इंटरलॉक भी कर दिया है क्योंकि पूरा लहंगा बनने के बाद उस पर इंटरलॉक नहीं हो पाता है। तो ये पूरा आप रेडी कर लीजिए। उसके बाद फर्स्ट लेयर मैंने इसका रेडी किया है। आप देख सकते हैं कि इसमें मैंने चार लेयर जॉइंट किया है बिल्कुल स्ट्रेट स्ट्रेट, और चारों लेयर में मैंने गैदर्स डालकर उनको आपस में जॉइंट कर दिया है। और सबसे नीचे मैंने इस जो बनाया है ये पूरा लेयर, इसमें मैंने वायर को अटैच किया है ताकि इसमें केन केन की ज़रूरत ना पड़े। ये मैंने आपको बताना भूल गई फ्रेंड्स कि इस लहंगे को इतना फ्लफी बनाया है मैंने और फिर भी मैंने इसमें कोई भी केन केन यूज़ नहीं किया है। पूरा नेट और वायर से मैंने इसको फ्लफी बनाया है। अब आप देख सकते हैं कि ये जो मैंने सेकंड लेयर बनाया है ये भी मैंने नेट का ही बनाया है। इसमें अगर आप इस तरीके से इस लहंगे को बनाते हैं तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा इसका घेरा बन के आता है। केन केन से हम फुला तो देते हैं लेकिन वो बात नहीं आ पाती है जो एक डिज़ाइनर लहंगे में आती है। तो आप देख सकते हैं कि जो हमने इसमें नेट को अटैच किया है वो इसके ऊपर सेकंड लेयर में भी मैंने नेट को ही अटैच किया है। तो ये मैं पूरा ऊपर से इसको डमी पर सेट कर देती हूँ। आपको सारी लेयर आपस में जॉइंट करते हुए जाना है। अब इतना फ्लफी आई थिंक बहुत है इस लहंगे में, क्योंकि इसके ऊपर अब मैं मेन फैब्रिक को भी अटैच करने वाली हूँ। ये मेन फैब्रिक अटैच होने के बाद मतलब बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा ये लहंगा। सेकंड लेयर को आप देख सकते हैं कि मैंने दूसरे डिज़ाइन से बनाया है। इसमें मैंने सिर्फ सिर्फ दो लेयर को अटैच किया है। सबसे नीचे मैंने लेयर ली है, वो मैंने दस इंच का लेयर था, सॉरी दस मीटर का लेयर है ये सबसे ऊपर वाला। उसके अंदर जो मैंने चार लेयर cutting किया है वो मैंने पच्चीस मीटर लेयर से बनाया है।
तो ये पूरा मैंने इसमें जो मेरा मेन फैब्रिक है इसको भी मैंने इसमें अटैच कर दिया है। अब सारी लेयर को अटैच करने के बाद हम बेल्ट को जॉइंट करेंगे लहंगे में। तो ये बेल्ट को cutting कर लेती हूँ मैं, बेल्ट रेडी कर लूँगी मैं पूरा। अब ये मैंने बेल्ट को रेडी करने के लिए लिया है, जो कॉलर वाला पेस्टिंग आता है अस्सी रुपये या सौ रुपये मीटर के आसपास आता है, तो वो मैंने लिया है। इसके बाद मैंने ये कर्व वाला स्केल लिया है। कर्व वाले स्केल से ही मैं बेल्ट को cutting करूँगी। फ्रेंड्स, आधे से ज़्यादा लोग क्या करते हैं, बेल्ट बिल्कुल स्ट्रेट कट कर देते हैं, उससे वो बात ही नहीं आ पाती है, वो पूरी आ, मतलब सेट नहीं हो पाती है लहंगे में। अगर आपको अच्छे से बेल्ट को अटैच करना है तो बेल्ट की चौड़ाई आपको जितनी भी चाहिए, जैसे मैंने 2.5 इंच लिया है। अगर मैं हैवी बनाती हूँ, हेल्दी लोगों का लहंगा डिज़ाइन करती हूँ, तो उसके ऊपर मैं 2.5 इंच का ही बेल्ट अटैच करती हूँ। अदरवाइज़ मैं 2 इंच का भी कर सकती हूँ, अगर उससे थोड़ा सा स्लिम या पतला कोई बंदा है तो। अब ये बेल्ट मैंने इसको कट कर लिया है, निशान के ऊपर से ही कट करना है बिल्कुल। और ये जो बेल्ट है हमारा, ये पेस्टिंग है और जो शाइनिंग वाला साइड है उसके ऊपर हम लाइनिंग को पेस्ट करेंगे प्रेस की हेल्प से, वो आगे आने वाली वीडियो में आपको दिखाती रहूँगी। अब जो दूसरी हमारी बेल्ट है उसको भी हम कट कर लेंगे, तो उसके लिए भी मैंने यहाँ पर स्टेपलर ज़रूर लगा लेना फ्रेंड्स, क्योंकि ये जो हमारी पेस्टिंग होती है ये फिसलती बहुत है और फिसलने के बाद ये टेढ़ी मेढ़ी cutting हो जाती है, तो इसके लिए हम स्टेपलर का यूज़ करते हैं या फिर आप ऑल पिन या सिलाई भी लगा सकते हैं इसके ऊपर कच्ची। अब जो मैंने पेस्टिंग cutting किया था उन सारे पेस्टिंग को मैंने मेन फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर दिया है। जो आपकी पेस्टिंग है उसको मेन फैब्रिक के ऊपर पहले पेस्ट करना है, उसके बाद आप दूसरी साइड से उसको जो हमारी लाइनिंग है उसी के ऊपर रख के हमें लाइनिंग को कट कर देना है। अब जो हमारी पेस्टिंग है उसी के चारों तरफ मैंने आधा आधा इंच का मार्जिन लिया है कपड़े को अटैच करने के लिए, कच्चा करने के लिए और कपड़े को पलटने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने पूरा जो बेल्ट है उसको रेडी कर लिया है और अच्छे से उसको चारों तरफ से कट भी कर लिया है। हाफ हाफ इंच का मार्जिन मैंने चारों साइड में रखा है। तो दोनों फ मतलब जो मेरा ये दोनों बेल्ट है, ये फ्रंट का बेल्ट है और एक बेल्ट बैक का है, तो दोनों बेल्ट मेरा पूरा रेडी हो गया है। अब उसके बाद जो हमारा सेंटून जो मैंने ब्लाउज़ का बनाया है और उसके अंदर का जो मेरा सेंटून बचा हुआ है वही मैं इसमें अटैच करूँगी, क्योंकि साड़ी में लहंगे में जो घेरा बनाया है वही इतना ज़्यादा हो गया है कि उसके लिए एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं बचा है। तो मैंने जो बेल्ट के अंदर की साइड लगाया है वो मैंने लाइनिंग को ही लगा दिया है। अब ये मेरा जो सेंटून है उसी को मैंने कट कर लिया। तो दोनों बेल्ट मेरी हैं जो उसी को रख के मैंने दोनों बेल्ट के नीचे जो लाइनिंग है उसको रख के बिल्कुल वैसे ही कट कर लिया है जैसे मैंने मेन फैब्रिक को किया था। अब उसके बाद हम बेल्ट के चारों तरफ, चारों साइडों में मतलब इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और जो हमारा गोलाई वाला साइड है, आप देख सकते हैं कि बेल्ट को इस तरीके से आपको रेडी करना है। सिर्फ और सिर्फ गोलाई वाला जो साइड है वहाँ पर हमें सिलाई लगाकर उसको पलट देना है और एक साइड से बेल्ट को ओपन रखना है। इस तरीके से बेल्ट को रेडी करने के बाद जो हमारी बेल्ट का एक्स्ट्रा कपड़ा बच गया है जो हमारे मेन फैब्रिक वाली साइड, उसको मैंने अंदर की साइड फोल्ड कर दिया है। तो आप देख सकते हैं कि जो पीछे वाला जो हमारा लाइनिंग वाला पार्ट है, सिर्फ उसमें मेरा जो कपड़ा है वो दिखाई दे रहा है। तो वही उसी कपड़े को हम बेल्ट में अटैच करेंगे, मतलब लहंगे में अटैच करेंगे। तो सबसे पहले लहंगे को चारी सारी जितनी भी लेयर थी वो मैंने रेडी कर ली थी और उनको मैंने साइड से थोड़ा थोड़ा सा ओपन भी कर लिया है ताकि मैं यहाँ पर एक साइड में इसमें Zip लगा सकूँ, क्योंकि फ़िक्स बेल्ट बनती है तो उसमें ऑब्वियसली Zip तो ज़रूर ही लगेगा, क्योंकि फिर पहनने में नहीं आएगा लहंगा। तो एक साइड में मैंने इसमें Zip को अटैच किया है। तो चारों लेयर जहाँ तक भी हमें Zip को अटैच करना है, चारों लेयर को एक साथ कच्चा कर देना है दोनों साइडों से। तो ये दोनों साइडों से हमने इसको कच्चा कर लिया है। काफ़ी मुश्किल होता है फ्रेंड्स इतने हैवी लहंगे को स्टिच करना, क्योंकि बहुत ही हैवी होता है और एक साइड से भागता रहता है वो। तो आपको उसको होल्ड करने के लिए भी एक आदमी को अलग से लगाना पड़ेगा, तभी वो आप लहंगे में Zip को अटैच कर पाओगे, क्योंकि इसमें केन केन भी नहीं है और इतना ज़्यादा मैंने इसमें नेट लगा दिया है, आप आपने देखा ही है। तो ये बहुत ही हैवी हो गया था, तो इसमें Zip और बेल्ट को अटैच करना थोड़ा सा मुश्किल था। तो ये जो मैंने दोनों साइडों से Zip को लगाने के लिए इसमें यहाँ पर कच्चा कर लिया है। अब इसको दोनों साइडों से सिलाई लगाने के बाद हम Zip को अटैच करेंगे। तो Zip बिल्कुल वैसे ही अटैच करनी है फ्रेंड्स जैसे नॉर्मल हम करते हैं, एक साइड से सिलाई लगानी है और फिर उसको भी दूसरी साइड से सिलाई लगाकर Zip को लॉक कर देना है। जो Zip की मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाया है, मैंने सूट में आपको बैक में Zip लगा के दिखाया है, तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। Zip गुम Zip को किस तरीके से लगाते हैं, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देख लेना, आपको बहुत ही हेल्प मिलेगा। क्योंकि लहंगे में जो Zip लगाया है मैंने उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लिया है, क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत बड़ी और लंबी वीडियो हो गई थी। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल एक पैर के बूट से हमने एक तरफ एक साइड में सिलाई लगाई है, बिल्कुल वैसे ही हम दूसरी साइड में भी सिलाई लगाएंगे। जहाँ तक आपको Zip को अटैच करना है वहीं तक आपको सिलाई लगानी है सिर्फ। पूरी Zip को अटैच करने के बाद मैं एक बार फिर से आपको दिखा देती हूँ काउंटर पर लगाकर कि मैंने यहाँ पर यहाँ तक मैंने कितना काम किया है। अब ये चारों लेयर मैंने अटैच तो कर दिया है, आप देख सकते हैं कि नीचे लाइनिंग है, उसके ऊपर सेकंड लेयर है, फिर उसके ऊपर थर्ड लेयर है और फोर्थ लेयर मैंने जो बनाई है वो मेन फैब्रिक की जो मेन लहंगा है हमारा, जो साड़ी थी उसी का मैंने बनाया है। तो आप देख सकते हैं कि ये पूरा यहाँ तक हमें रेडी करना है और ये पूरा रेडी करने के बाद मैंने इसमें साइड में Zip को भी पूरा अटैच कर दिया है। Zip भी मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ कि एक साइड में मैंने ओपन रखा है लहंगे को और दूसरी साइड में इस तरीके से Zip को अटैच कर दिया है। तो ये Zip और इतना काम हमारा हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, लहंगे में बेल्ट को अटैच करेंगे। फ्रेंड्स जब हम बेल्ट को अटैच करते हैं तो दोनों साइडों से लहंगे को ओपन कर लेते हैं, Zip को भी ओपन कर लेंगे और दूसरी साइड से जो हमारा कट जो लगाया हमने उसको भी साइड से ओपन कर लेंगे।
अब बेल्ट तो मैंने पूरी रेडी कर ही ली थी, आपने देखा था। अब ये बेल्ट पूरी रेडी करने के बाद अब मैं इसको बेल्ट को लहंगे में अटैच करूँगी। तो जो मैंने निशान लगाया है बेल्ट के बिल्कुल किनारे पर जो चौक से निशान लगाया है, उसी निशान के ऊपर मुझे सिलाई को अटैच करना है और Zip वाली साइड से मुझे बेल्ट को लगाना स्टार्ट करना है। तो जो मैंने कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ा था लाइनिंग का, उसी कपड़े को मुझे कपड़े के ऊपर जो सिलाई का निशान लगाया मैंने चौक से, उसी के ऊपर मुझे सिलाई लगानी है। पूरी बेल्ट पे मुझे इसी तरीके से सिलाई लगानी है। जो निशान लगाया है हमने, उसी निशान के ऊपर अगर आप सिलाई लगाएँगे तो आपकी बेल्ट बिल्कुल फिक्स हो जाएगी, कोई बेल्ट लूज़ नहीं होगी, छोटी बड़ी नहीं होगी और बहुत अच्छे से बेल्ट अटैच भी हो जाएगी। ये बहुत ही अच्छा तरीका है, बहुत यूनिक तरीका है बेल्ट को अटैच करने का। कॉलर भी आप इसी तरीके से लगाएँगे ना, रेडी करके पूरा उसको मेन जो हमारा फैब्रिक है उसको अंदर की साइड फोल्ड करके उसको पेस्ट कर दीजिए रिवर्सेबल टेप से। ये मैंने रिवर्सेबल टेप से इसको पे, पेस्ट किया है। और करने के बाद इसको सीधी साइड पलट देना है बेल्ट को, जैसे कॉलर को सीधी साइड में पलटते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही आपको पलटना है। और बिल्कुल किनारे पे फिनिशिंग से आपको सिलाई लगानी है और बेल्ट बहुत ही फिनिशिंग से लगती है। इस टाइप की बेल्ट मुझे बहुत पसंद है क्योंकि ये बिल्कुल फिटिंग होती है। पूरी अच्छे से बेल्ट को अटैच करने के बाद हमारा जो दूसरी साइड वाला बेल्ट है उसको भी सेम वैसे ही हमें अटैच करना है जिस तरीके से मैंने ये वाला बेल्ट अटैच किया है। बेल्ट अटैच करने का तो बहुत ही आसान तरीका है, आप देख, आपने देख ही लिया है। दूसरी बेल्ट भी वैसे ही अटैच कर लेंगे और मैं आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ दोनों बेल्ट को रेडी करके। अब देखिए मैंने दोनों साइडों में बेल्ट को रेडी कर लिया है और एक जिस साइड मैंने Zip लगाया उस साइड मैंने पैंट वाले जो हुक होते हैं, ये मैंने दो हुक का इस्तेमाल किया है क्योंकि ये थोड़ी सी चौड़ी बेल्ट है, पतली बेल्ट होती तो मैं एक ही हुक लगा लेती। अब दूसरी साइड से हमें सिर्फ फिटिंग का निशान लगाकर उसको सिलाई लगा देना है। अब आप देख देख सकते हैं कि मैंने पूरा लहंगा रेडी कर दिया है, बेल्ट भी रेडी कर दी है इसकी और अब नीचे से हम उसको रेडी करेंगे। फ्रेंड्स, इसकी लेंथ की cutting करने की मैंने अलग से सेपरेट वीडियो भी बनाया है इससे पहले, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ पर जाकर उस वीडियो को ज़रूर देख लेना क्योंकि मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से उसको एक्सप्लेन किया है किस तरीके से मैंने इंची टेप को ऊपर से फिक्स करके और डम्मी पे फिटिंग दे के लेंथ को cutting करना बहुत ही आसान तरीके से सिखाया है, बहुत ही यूनिक तरीका है फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स वो वीडियो बहुत ही यूज़फुल है बिगनर्स के लिए भी, क्योंकि उससे आपको पता चल जाएगा गाउन की cutting कैसे, लेंथ की cutting करते हैं। और प्लाज़ो में भी बहुत सारे आ, मतलब कमी होती है लेंथ में cutting करने की, और छोटे मोटे जैसे हम प्लाज़ो वगैरह cutting करते हैं उसको भी हम इसी तरीके से, ज़्यादा ज़्यादा घेरे वाला प्लाज़ो होता है, स्कर्ट प्लाज़ो, उसको भी हम सेम वैसे ही cutting करनी है जैसे मैंने ये वाली वीडियो बनाई है cutting किस तरीके से आपको डम्मी पर सेट करके करनी है। उस तरीके से अगर आप cutting करते हैं तो आपका घेरा बिल्कुल इक्वल आएगा। आप देख सकते हैं कि ये मैंने इसमें नीचे से ना तो फोल्ड किया ना वायर को अभी अटैच किया है और बिल्कुल इक्वल हमारा घेरा आ रहा है। तो फ्रेंड्स पूरा घेरे में मैंने लास्ट में इसमें वायर भी अटैच किया है। आप देख सकते हैं कि कितना ब्यूटीफुल ये लहंगा लग रहा है।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने तीन पार्ट बनाए हैं। ये पहला पार्ट मेरा cutting का था, दूसरा पार्ट मेरा लेंथ की cutting का था और तीसरा पार्ट मेरा ये स्टिचिंग का है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। फ्रेंड्स, मिलती हूँ ऐसी ही नई वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।